अगर आपने आप तद चानल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज सब्सक्राइब और ये बेल आइकन को भी ज़रूर क्लिक कीजिए इसके लिए हमें चाहिए तीन ग्लास इडली राइस जिसे कनकी भी खाहा जाता है और एक बोल ग्रीटिट कोकुलनट सबसे पहले ये राइस को अच्छे से दो लेंगे और इसमें पानी मिलाकर इसे पांच से छे गंटे या फिर ओवरनाइट सोख करने के लिए रख देंगे ये देखे चावल अच्छे से सोख हो चुके है तो आप हम इसे पीस लेते हैं इसके लिए इससे मैंने एक मिकसर के बोल में ले लिया है और थोड़ा सा पानी मिलाकर इसे अच्छे से पीस लेगे देखिए इस तरह से एकदुम fine piece ना है और ये मैंने बचा हुआ चावल ले लिया है और साथ में coconut मिलाएंगे और थोड़ा सा पाने मिलाकर इसी तरह से इसको grind कर लेंगे इसमें हम पाने मिलाएंगे पैटर का जो consistency है वो एकदुम watery रहना चाहिए मैंने तीन ग्लास पानी मिलाया है देखिए ये इसकी consistency रखेंगे और इसमें स्वाधानसार नमक मिलाके mix करेंगे अगर आपको coconut नहीं मिलाना हो तो उसके बिना भी आप इस तरह से सिफ चावल ग्राइंड कर सकते हैं और यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया है इसको grease करेंगे दोशा पैन को अच्छे से गरम होने देंगे और इस तरह से दोशा के बैटर को pour करेंगे और ढख लेंगे और यह देखिए नीर दोशा तयार है इसी तरह से हम बागी के नीर दोशे भी बना लेंगे आप इसे breakfast के लिए बना सकते हो या फिर अगर आप चाहो तो शाम के चाई के साथ या फिर एक light dinner के लिए भी इसे आप प्रफर कर सकते हो यह बहुत ही आसान है बनाना एक दिन जरूर से आप नीर दोशा ट्राई कीजिए यह देखिए यह नीर दोशा भी तयार है इसे आप खा सकते हैं और इन वीडियो के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे प्लीज लाइक और शेर कीजिए और अगर अब तक चानल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए it be happy healthy and safe thank you for watching